CUET 2023 का फॉर्म क्या अभी आपको ऑनलाइन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये सवाल बहुत ज़्यादा आ रहे हैं क्योंकि यहाँ पर एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी जिनमें एक आपकी BHU है और स्टेट यूनिवर्सिटी में AKTU, इन दो यूनिवर्सिटी को लेकर बहुत ज़्यादा स्टूडेंट के सवाल आए हैं कि सर मैं अभी रुक जाऊं, अभी फॉर्म फिल करूं या ना फिल करूं। स्टूडेंट मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप लोग अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं, आप चाहें तो इंतजार कर सकते हैं, लेकिन उसका कोई मतलब नहीं है। बस आप एक चीज़ का ख्याल रखेंगे, जब आप CUET 2023 का फॉर्म भर रहे हो अपनी पर्सनल डिटेल में आप कोई गलती नहीं करेंगे, लेकिन यदि आप यूनिवर्सिटी में आप उसके जो सब्जेक्ट कंपोजिशन है, जो भी रिक्वायर्ड डोमेन है, उसमें आप कोई भी गलती करते हैं, कोई दिक्कत होने वाली नहीं है, पर यूनिवर्सिटी आपकी एडिट हो जाएगी। स्टूडेंट यहां पर जो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आपको अपना पर्सनल डिटेल अच्छे से भरना है, आपको पेमेंट सही से कर देना है। दो चीजें इंपॉर्टेंट है, ये दो काम आप कर देंगे, करेक्शन 2 से 3 बार आपका होगा, ये आप ध्यान रखें। आप जब चाहे आप एडिट कर पाएंगे अपने एप्लीकेशन फॉर्म को, आप वहां पर यूनिवर्सिटी को एडिट कर पाएंगे, अपने डोमेन्स को एडिट कर पाएंगे। और मैं आपको एक चीज क्लियर करना चाहता हूं कि BHU के लिए या फिर AKTU के लिए, जो कि स्टेट यूनिवर्सिटी है, AKTU के बहुत ज्यादा स्टूडेंट इस चैनल से जुड़े हैं जिनको बी फार्मा में एडमिशन लेना है, मैं AKTU के स्टूडेंट को बताना चाहता हूं कि कोई भी स्टेट लेवल एग्जाम आपका कंडक्ट होने वाला नहीं है। एक चीज आप ध्यान रखेंगे कि AKTU के लिए कोई भी स्टेट लेवल एग्जाम कंडक्ट नहीं होगा। बहुत सारे कैंडिडेट यही सवाल पूछ रहे हैं कि यूपीसीटी क्या फिर से शुरू हो जाएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। भारत सरकार और यूजीसी की जो गाइडलाइन है ऑल यूनिवर्सिटी वन एग्जाम की, उसको कोई भी उससे हटकर काम नहीं कर सकता है। इसको आप ध्यान रखें, सभी यूनिवर्सिटी को यही फॉर्म मानना होगा, यही आपका CUET ही होगा, कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट, इसको मानना ही मानना है। आज नहीं तो कल वो मानेंगी, 2 दिन, 4 दिन, 1 हफ्ते, 10 दिन बाद, लेकिन वो यूनिवर्सिटी आपकी ऐड होगी। आप उन यूनिवर्सिटीज को दोबारा से ऐड कर पाएंगे, उनके सब्जेक्ट कंपोजिशन को ऐड कर पाएंगे, आप ज्यादा से ज्यादा सब्जेक्ट आने वाले टाइम पे चुन पाएंगे। यदि आप और भी डोमेन बढ़ाते हैं, मान लीजिए 3 से ज्यादा डोमेन बढ़ाते हैं, तो आप पेमेंट करके डोमेन भी बढ़ा पाएंगे। इसके लिए आपको किसी तरीके से कोई भी आपको समस्या नहीं होगी, ये चीज आप ध्यान रखें। कोई भी आपके मन में डाउट नहीं होना चाहिए फॉर्म ऑनलाइन को लेकर कि मैं फॉर्म ऑनलाइन करूं या ना करूं, मुझे AKTU में बी फार्मा करना है, बीसीए करना है, एमबीए इंटीग्रेटेड करना है, एमसीए इंटीग्रेटेड में एडमिशन लेना है, कोई भी आपका कोर्स हो, आप फॉर्म ऑनलाइन करें, CUET ही होगा, इसका आप ध्यान रखें। कोई भी आपका डाउट है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए इंस्टाग्राम अकाउंट पर आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं और आप लोग कमेंट जरूर करें कि आपको क्या प्रॉब्लम आ रही फॉर्म ऑनलाइन में। फॉर्म ऑनलाइन यदि आप Viral Biology टीम की तरफ से करवाना चाहते हैं तो इस नंबर पर आप eight seven six five two one two four eight six इस पर मैसेज करें, आपका फॉर्म ऑनलाइन कर दिया जाएगा। उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी और आपका जो मैं डाउट है, जो आपके मन में डाउट है, उसको मैं सॉल्व करने में कामयाब रहा हूं। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye, love you all, नमस्कार।